तो देखिए सबसे पहले हमने बुकरम को इस तरीके से फोल्ड कर लेना है फोल्ड करने के बाद हम यहां से फोल्ड साइट से आगे की तरफ मार्क लगाएंगे फाइव इंच पे तो देखिए इस तरह से हमने फाइव इंच आगे मार्क लगा लेना है और यहां से लेकर यहां तक ट्वंटी इंच लैंथ पे हमें मार्क लगाना है हम इस तरीके का बॉक्स टाइप बैक बना रहे हैं जिसकी की हाइट और जो बेस होगा वह एकदम बराबर होगा तो देखिए उपर यहां से भी हमने फाइव इंच पे मार्क लगा लेना है और हम इसकी कटिंग कर लेंगे यहां से यहां तक अब देखिए हमने यहां पर सेम साइज की लाइनिंग और बीच में हमने रखा है बुक्रम और सबसे उपर में फैबिक रखके चालो तरफ से हम स्टिच लगा लेंगे तो देखिए हमने स्टिच लगा ली अब इस पॉइंट से हम इसे यूँ फोल्ड करेंगे यहां तक स्टिच लगाएंगे फिर यहां तक स्टिच लगाएंगे ठेक इसी तरीके से यहां पर भी हम इस कॉर्णर पर इसे फोल्ड करेंगे यहां तक स्टिच लगाएंगे फिर इस कॉर्णर को फोल्ड करके उपर तक स्टिच लगा लेंगे देखें यहां से हम फोल्ड करेंगे और स्टिच लगा लेंगे फिर यहां से इस कॉर्णर से से फिर से मोड़ेंगे और यहां तक स्टिच कर लेंगे ठीक इसी तरी किसे दूसरी साइड भी स्टिच कर लेंगे तो देखें दोस्तों हमें यहां पर स्टिच लगा लिया है अब हम हैंडल बनाने के लिए 7 इंच बाए 5 इंच का यह फैब्रिक लेंगे जिसको की हमने इस तरीके से एक फोल्ड करना है और उसके बाद यूँ फोल्ड करके इसको करीबन 1 इंच चौड़ी हमें बनानी है और स्टिच लगा लिना इदर तो देखिए दोस्तों अब हम यहां से थ्री इंच पे मार्क लगाएंगे सेंटर पे और यहां पर भी थ्री इंच पे मार्क लगाएंगे और इस हैंडल को यहां पर रखेंगे और स्टिच लगा लेंगे फिर इसे यहाँ से पल्टेंगे और यहाँ पर रखकर स्टिच कर लेंगे तो देखें दोस्तों अब हमने 21 इंच लॉंग जिप ले ली है सबसे पहले हम यहां पर स्लाई को कीड लेंगे और यहां से कारीब अंदर से जीप रखेंगे जब इस कॉरुनर पर एंगी तो कट लगाएंगे जीप पे ताकि आराम से मुठ सके इस कौर्नर पे भी हलका सा कट लगाएंगे और यहां पर भी आफ सिलाई को चीर लिजेगा और यहां तक स्टिच लगा लीजेगा यह देखे इस तरीके से हमें ची नहीं है फिर जो जीब का दूसरा सीरा है उसे हम इस तरीके से स्टिच कर लेंगे यहां तक देखिए दोस्तों इस तरीके से हमें पहले सिलाई को ची लेना है और जो स्टिच है वहां से हाफ इंच अंदर से जीप को रखके स्टिच लगानी है जब हम इस कॉर्णर पर आएंगे तो जीप पर हरका सा कट लगा लेना है ताकि यह आसानी से मुड़ सके इसके बाद यहां पर हम स्टिच लगा लेंगे ठीक है यह देखिए जब हम इस कॉर्णर पर आएंगे तो यहां पर भी जीप पर हरका सा कट लगा लेंगे और फिर से इसे हमने काट लिया है और कॉर्णर तक हमें स्टिच कर लेना है अब हम जीप का जो दूसरा सीरा है उसे इस तरीके से रखेंगे ये देखिए कॉर्णर पर हर्का सा कट लगा लेंगे और ऐसे हमें स्टिच लगा लेनी है अब देखिए हमने यहां पर जीप को अलग अलग कर लेना है और इसको हम सीधा करेंगे राइट साइड को टर्न कर लेंगे और जीप के अंदर हम रनर डालेंगे तो देखिए हमने जीप में रनर डालिया है अब यह जो सीरा है यहां पर हाथ की सुई में हम डबल ठैड डाले और दोनों सिरों को पांच-छे टांके लगा लेंगे इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी हम अच्छे से टांके लगा के इसको पक्का कर लेंगे अब देखिए हम किनारों की फिनिशिंग के लिए यह 1.5 इंच चौड़ी स्ट्रेट कप्री की स्ट्रिप लेंगे और हर किनारे पर इसे ऐसे स्टिच कर लेना है हमें पूरा यहां तक और इस हिस्से पर भी तो देखिए इस तरीके से हमने किनारे पर इसे स्टिच कर लिया है आप इसे दूसरी तरफ को हम टर्ण करेंगे और किनारों की फिनिशिंग कर लेंगे ऐसे जिफ वाले हिसे पर इसे से स्टिच करते हुए यहां तक लेकर आएंगे जिस तरह से ये हमने-फिनिश कर लिया है ऐसा ही करना में तो देखिए हमने ये बैक बना के तयार कर लिया है इसकी है और इसकी बेस्ट की चोड़ाई है और फ्रैब की जो चुड़ाई है वो सारी 55 इंच की है यह इस बॉक्स टाइप बैक की खासियत है और इसे बनाना बहुत ही इजी है है थाद है और यह बस्ट बढ़ाई है यह है के दो एटना बच्स बड़िए आ।